पांच फरवरी दोहजार चॉबिस सबसे बड़ा सूरी ग्रहन भारत में कहां कहां दिखेगा सूरी ग्रहन चार रासियों की बदले की किस्मत जाने सूतक और सही समय इस बार साल का पहला सूर ग्रहन इस दिन लगने जा रहा है पौराणिक मानताओं के अंसार सूर ग्रहन राहू और गेतु की कारण लगता है जो की अमवस्या के दिन ही होता है आपको बता दे कि सूर ग्रहन को देवता का दर्जा दिया जाता है इसलिए जब ग्रहन लगता है उसके बारे घंटे पहले मांगलिक कार बंद कर दिया जाते हैं मंदिर के कपाट को भी बंद कर दिया जाता है हैसे में इस बार किस तारिक को लग रहा है सूर ग्रहन और कब से कब तक रहेगा यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में बताएंगे तो चले वीडो को शुरू करते हैं तो पहला सूर ग्रहन 2024 कब है तो साल का पहला सूर ग्रहन आठ अपरेल दिन सुमवार को लगने वाला है सूर ग्रहन 9 बज कर 12 मिनट पर शुरू होगा जो की देर रात्री 1 बज कर 25 मिनट तक समपत होगा आप को बता देगी, 8 अप्रेल को लगने वाला सूर ग्रहन भारत में नहीं दरस्तिमान होगा, इसलिए इसका सूतक काल मान नहीं होगा, तो कहां कहां देखेगा पहला सूर ग्रहन दो हजार चौबेस, अमेरिका की 13 राज़ों में ये सूर ग्रहन देखा जा सकेगा, उसके अ साल का पहला सूर ग्रहन किन-किन लोगों को धनवान बनाएगा इन रासी वाले जो हैं जितने भी लोग हैं उनको बड़ा धनलाब हो सकता है और बदल सकती है किस्मात मेज रासी आर्थिक इस्तती में सुधार होगा दांपत्य जीवन सुक्मेह रहेगा परवार के सदस्यों क साथ समय वतीत करेंगे लेंदेन से लाब होगा मालक्षमी की करपा रहेगी आपको नौकरी में तरकी मिलने के योग बनेंगे मान समान में व्रदी हो सकती है वहन की खरेदारी कर सकते हैं में जीवन साथी के साथ समय वतीत करेंगे जिससे वहवाहिक जीवन सुख में होगा सिच्छा के छेतर से जुड़े लोगों के लिए समय किसी वर्दान से कम नहीं रहने वाला है जुरान निवेश करने से लाब होगा, स्वास्त अच्छा रहेगा, नौकरी समधी सुब समाचार मिल सकते हैं आय में व्रदी से पैसो से संबंधी, परिशानी दूर हो सकती है? सिंह रासी आय में व्रदी हो सकती है, आपके द्वारा केगय कार्यों की सरहना की जाएगी कार्यों में सफलता मिलेगी, नौकरी और वैपार के लिए समय सुब है, रुकाधवा काम पूरा हो सकता है कारक्षेत्र में मान सम्मान मिलेगा यात्रा से लाब होने की योग बनेगे कन्यारासी वैपारियों को मुनाफ़ा हो सकता है धार्मी का अध्यात्मिक कारें में हिस्सा लेने का अफसर मिलेगा धन लाब होगा जिससे आर्थिक पक्ष मजबूत होगा सिक्षा के छेत्र से मौकरी में तरक्य की योग बनेगे नए काम की सुरुगात कर सकते हैं